जय माता दी दोस्तों, Astrology Aur Vastu Gyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदायी बनाने में ज्योतिष शास्त्र का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की दैनिक दिनचर्या को सफल बनाने के लिए हमारे dainik rashifal के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कुंभ राशि वालों का 24 और 25 फरवरी 2021 का dainik rashifal कैसे रहेंगे आपके ये आने वाले 2 दिन। चलिए जानते हैं। अगर आप अपना समय और ऊर्जा गरीब और कम सुविधा प्राप्त बच्चों को शिक्षा देने में लगाएंगे तो आपको बहुत खुशी मिलेगी। अपना कुछ सामान किसी जरूरतमंद को दे दें। आपकी वित्तीय स्थिति अच्छी है, आप पैसे से भी किसी की मदद कर सकते हैं। आप नए लोगों से जल्दी ही परिचय भी कर लेते हैं और सबकी जरूरतों का ध्यान रखने के कारण आपकी लोकप्रियता भी है। युवा दिखने का राज किसी सर्जन की चाकू में नहीं है, मतलब किसी सर्जरी से युवा नहीं हुआ जा सकता। इसकी कुंजी अच्छा और संतुलित खाना है। आप पिछले कुछ समय से अपने लुक्स को लेकर काफी चिंतित हैं, लेकिन इसका समाधान काफी आसान है। जंक फूड से दूर रहें, खूब फल सब्जियां खाएं और बहुत सारा पानी पिएं। बहुत सारे स्वास्थ्य संबंधी उत्पादों के साथ एक्सपेरिमेंट न करें, आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। आज आप प्यार में आक्रामक हो सकते हैं। आप ये सुनिश्चित करें कि आप अपने अहंकार को दूर रखने का प्रयास करें ताकि आप अपने संबंधों का पूरा आनंद ले सके। हालांकि आपके साथी को आपका ये नया रूप पसंद आएगा और आपके नए आत्मविश्वास के संचार का आनंद भी आएगा। सुनिश्चित करें कि इस अवसर का आप लाभ उठाएं और इस समय का आनंद लें। आज कई कार्य क्षेत्र के सुनहरे अवसर आपका दरवाजा खटखटाएंगे। आज आपको पदोन्नति का संदेश मिल सकता है या नौकरी क्षेत्र में बदलाव के भी आसार है जिसके लिए आप काफी समय से प्रयासरत थे। आपको ऐसी जगह से सहायता मिल सकती है जिस जगह से आपने कल्पना भी नहीं की थी, जो कि आपको प्रसन्नता से अभिभूत कर सकती है। आपको ऐसी जगह से भी सहायता मिल सकती है जिसकी आपने कभी सहायता की हो। आज आप में से अधिकांश लोगों का शरीर, मन, स्वभाव और व्यवहार बहुत सुस्त रहेगा। आज के लिए आपके मन में कोई खास या महत्वपूर्ण योजना नहीं रहेगी, लेकिन आप अपने मन में उदासीनता को हावी न होने दें। शाम के समय अचानक कोई आश्चर्यजनक घटना घट सकती है।
किसी व्यक्ति से आपकी संभवतः कई वर्ष बाद मुलाकात हो सकती है। आपको कोई ऐसी वस्तु बिना खोजे वापस मिल सकती है जिसे आप खो चुका मान चुके थे। आज का दिन आप मौज मस्ती में, आनंद में या विश्राम में भी बिता सकते हैं। हालांकि आपके पास काफी काम और जिम्मेदारियां हैं, लेकिन आप अपनी मनोदशा को स्वस्थ बनाए रखने के लिहाज से काम करें। दफ्तर में आज आप पर और आपके कामकाज पर कोई ना कोई निगाह रखी जाएगी। आज आपके लिए स्वाद के मोह पर नियंत्रण रखना कठिन होगा, लेकिन अति न करें। आज किसी से कोई बड़ा वादा न करें। आज अविवाहितों के विवाह की बात हो सकती है और बात तय भी हो सकती है, लेकिन अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ आज आपके संबंध थोड़े तनावपूर्ण रहेंगे। अगर अपना व्यवहार विनम्र और नियंत्रित नहीं रखते हैं तो विवाद भी हो सकता है। आज अकारण और अनावश्यक ढंग से पैसा खर्च होगा, पैसे खो भी सकते हैं। नौकरी में आज काम ज्यादा रहेगा, आपको काम से झुंझलाहट होगी, नौकरी छोड़ने बदलने का मन होगा। आज आप छिटपुट मेहनत में ही थकान और बेचैनी महसूस करने लगेंगे, सिर दर्द हो सकता है, आपके स्वास्थ्य पर मौसम का प्रभाव पड़ सकता है, छिटपुट चोट लग सकती है, पेट खराब हो सकता है। परीक्षा या प्रतियोगिता में सफलता पाने के लिए लिहाज से आज का दिन आपके लिए अच्छा है। पढ़ाई में खूब मन लगेगा, दिन व्यर्थ न गंवाएं, भ्रम में पड़ने के बजाय एकांत में अध्ययन करें। आपके कामों, कर्मों, पुरस्कार, प्रतिष्ठा और शक्ति के लिए आपको पहचान मिलेगी। आपकी दृष्टि अभी व्यवहारिक है, आप जानते हैं कि किस प्रकार के परिणाम वास्तविक हैं और आप अपने प्रयासों से अच्छे परिणाम पाने की उम्मीद करते हैं। अपने जीवन में चीजों को विकसित करने और बेहतर बनाने के लिए तैयार रहें। आप चाहे या नहीं, किंतु आपको मिलने वाली पहचान के साथ आप पर जिम्मेदारी भी आने वाली है। छोटी छोटी प्रशंसाओं से बाहर निकले और जो आप चाहते हैं वह जिसके आप लायक हैं, वो काम करने से न पीछे न हटे। दोस्त, प्यार या मनोरंजन सब प्यार से ही संभव है, लेकिन इन सब से आप खुशियां प्राप्त कर सकते हैं। याद रखें कि खुशी कभी साझा करने से कम नहीं होती, इसलिए दूसरों से अपने दिल की बात करने से पीछे न हटे। आर्थिक लाभ की संभावनाएं हैं, लेकिन अनावश्यक खर्च भी बढ़ेंगे। कानूनी फंदे में फंस सकते हैं, इसलिए सूझबूझ से काम ले। पेट संबंधित समस्या हो सकती है, खानपान में सावधानी बरते। आज आपको कई मामलों में भाग्य का साथ मिल सकता है। कुछ लोग आपको अपनी सफलता का श्रेय भी देंगे और आपकी कार्यशैली की प्रशंसा भी करेंगे। कोई पुरस्कार भी मिल सकता है। अगर कोई बड़ा प्रस्ताव आपको मिल रहा है तो बिना देर किए इसे अपना लें। इससे आपके भविष्य की कई आशंकाओं का समाधान हो सकता है। आपको अपने लोगों के करियर में भी मदद करनी पड़ सकती है।
कोई बड़ा काम आपके हाथ आ सकता, इस मौके को लपके, ये आपकी तरक्की के लिए जरूरी है। अपने साथी को उनके सपनों को पूरा करने के लिए प्रोत्साहित करें, इसमें उनका सहायक होना अच्छा रहेगा। आपको मौसमी बीमारियों से थोड़ा परेशान होना पड़ सकता है। आप अपने परिवार के साथ एक शाम बिताना पसंद करेंगे। आप अपने पति पत्नी के साथ घर के बने कैंडल लाइट रात्रिभोज का आनंद ले सकती हैं। यह उनके प्रति आपकी प्रतिबद्धता को भी सुनिश्चित करेगा। आपके प्रियजन आपको विश्वसनीय व्यक्ति मानते हैं, उनके लिए आप हमेशा ईमानदार व्यक्ति, साथ ही साथ विवेकपूर्ण ढंग से कार्य करते वाले व्यक्ति मानते हैं। आज आपको कोई अनपेक्षित आर्थिक मदद मिलेगी। यह कई दिनों से बंद परियोजना को शुरू करने हेतु आपको संकेत देगा। इसे पहले शुरू करने के लिए आप धन की व्यवस्था नहीं कर पाए होंगे। आज के दिन आर्थिक रूप से चिंतन करने का दिन है। भविष्य को लेकर निवेश, बीमा आदि पर सलाहकारों से राय मशवरा कर सकते हैं। नौकरी से जुड़े लोगों को अपने संस्थान के प्रति ईमानदार रहना होगा, क्योंकि इस समय बॉस की निगाह आप पर है। प्रतियोगिता की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई में पूर्ण योगदान देना चाहिए। प्रतियोगियों को अपने विषय की पुस्तकें संभाल कर रखनी होंगी और साथ ही नई पुस्तकों की खरीद भी आज कर सकते हैं। सेहत की दृष्टि से यूरिन इन्फेक्शन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। पिता से वैचारिक मतभेद आपकी सुख शांति को बिगाड़ सकता है। पिता के प्रति सम्मान तनिक भी कम न होने दें। आर्थिक स्थिति की बात करें तो आज पैसों के लिहाज से दिन अच्छा रहेगा। आज आपको अपने आर्थिक प्रयास में कोई बड़ी सफलता मिलने की संभावना है। निवेश के मामले में भी आप भाग्यशाली रहेंगे। पारिवारिक जीवन में आज कुछ सुधार देखने को मिल सकता है। परिजनों के बीच गलतफहमी दूर होने से घर का माहौल आज शांत रहेगा। आज पिता से गंभीर घरेलू मुद्दों पर आपकी चर्चा हो सकती है। दफ्तर में आज वरिष्ठों का नकारात्मक व्यवहार आपको परेशान कर सकता है। हो सकता है आपकी किसी गलती से वे आपसे अप्रसन्न रहें। व्यवसाय से जुड़े जातकों को अपने साझेदार से अनबन से बचना होगा, नहीं तो आपका कोई बड़ा नुकसान हो सकता है। प्रेम जीवन में आज स्थिति तनावपूर्ण रहेगी। स्वस्थ रहने के लिए आपको पर्याप्त आराम और समय पर भोजन करने की जरूरत है। मानसिक व्यायाम आपके लिए फायदेमंद रहेगा। बेहतर होगा आप ध्यान करें। कुछ तनाव और मतभेद आपको चिड़चिड़ा और बेचैन बना सकते हैं। अनुमान नुकसानदेह साबित हो सकता है, इसलिए हर तरह का निवेश करते वक्त पूरी सावधानी बरतें। पुराने परिचितों से मिलने जुलने और पुराने रिश्तों को फिर से तरोताजा करने के लिए अच्छा दिन है।
आपके प्रिय के साथ कुछ मतभेद उभर सकते हैं, साथ ही अपने साथी को अपना नजरिया समझाने में भी तकलीफ महसूस होगी। व्यवसाय में किसी धोखेबाजी से बचने के लिए अपने आंख कान खुले रखें। सफर के लिए दिन ज्यादा अच्छा नहीं है। आप महसूस करेंगे कि शादीशुदा जिंदगी आपके लिए वाकई खुशनसीबी लेकर आई है। इस सप्ताहांत परिवार के साथ शॉपिंग पर जाना संभव लग रहा है, लेकिन शॉपिंग जेब पर भारी भी पड़ सकती है। आज आप मजबूती और धैर्य से काम लेंगे। दिन भर पैसों के बारे में ही सोचते रहेंगे। भूमि और प्रॉपर्टी के कामों से भी धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो आपके सामने कुछ और काम आ सकते हैं। रोजमर्रा के कामकाज ज्यादा ही रहेंगे। थोड़े समय में सब ठीक हो जाएगा, धैर्य रखें। ऑफिस में अपनी प्रगति के बारे में विचार करेंगे। आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ नया सीखना होगा। सेहत संबंधी मामलों में आपकी चिंता कम हो जाएगी। आज नौकरी में अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। आपके रिश्तेदारों के साथ आपका रिश्ता तनावयुक्त हो सकता है। आपको अपने जीवन में अपार सफलता है मिलने के योग नजर आ रहे हैं। लाभप्रद सौदे हाथ लगेंगे। जीवन साथी तथा परिवार के साथ आनंददायी समय बीतेगा। आप अपनी या संतान की शिक्षा को लेकर कुछ हद तक चिंतित रह सकते हैं। संतान के मांगलिक कार्य के मार्ग में आ रही बाधाएं समाप्त होंगी। किसी गरीब व्यक्ति को अन्न का दान करें। कुंभ राशि वालों, आज आपके भाग्य के सितारे बुलंद होंगे। गणपति के आशीर्वाद से सभी कार्य सिद्ध होंगे और आपका दिन शानदार रहेगा। अगर शादीशुदा है तो आज पति पत्नी के बीच संबंध मधुर बने रहेंगे। आज का दिन व्यावसायिक प्रगति के साथ साथ स्वास्थ्य के लिहाज से सफल रहेगा। आज ऑफिस में आपके कार्यों की प्रशंसा होगी। आज आपकी मुलाकात अपने पुराने दोस्तों से हो सकती है। अगर व्यापारी हैं तो आज कोई विशेष सफलता हासिल हो सकती है। आप कुछ लोगों के साथ उपयोगी बातचीत कर सकते हैं। अनाथालय में कुछ दान करें, आपके कामकाज की गति बनी रहेगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना कुंभ राशि वालों का 24 और 25 फरवरी 2021 का dainik rashifal. दोस्तों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूलें और हमारे इस Astrology Aur Vastu Gyan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले। धन्यवाद।